नमस्कार दोस्तों, मेरे पास आज एक DTH box आया है, जो की ओन होने के साथ ही हैंग हो रहा है, सबसे पहले हम इसकी supply voltage चेक करेंगे, पांच बोल्ट चेक करेंगे पहले, डैड़ पर पांच बोल्ट होके आ रहा है, अब हम जो इससे आगे डैड लगा हुआ है, उसको 3.3 बोल्ट आने चाहिए है, वो कम आ रहे हैं, तो अब हम इसकी ओपर एक और डैड लगा कर देखते हैं, बोक्स चला कर देखेंगे अब हम तो बोक्स में अभी प्रोब्लम आ रहा है, अब हम इस डैड को शोट करकर, देखते हैं, हमने डैड को शोट कर दिया है, और अब हम इस पर सप्लाई चेक करेंगे, इस डैड पर सप्लाई आ रही है, आप मैं चार वोल्ट पिलक बगा रहा है, तो अब हम इसको चला कर देखेंगे, हमारा बोक्स अब के चल रहा है, तो आप इसको शिरुफ पांच वोल्ट और तीन पर तीन वाली वोल्ट वाली सप्लाई पर ही इस तरह करके देखें, पहले आप डैड लगा कर देखें, अगर डैड से उप्पे हो जाएगा तो ठीक है, नहीं तो आप इसको शॉट करके देख सकते हैं, थैंक यू.